नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ अपना पीएफ बैलेंस चेक करने का सबसे असान तरीका तो इसके लिए आपको बस यह होना चाहिए कि आपका जो मोबाइल नमबर है वो आपके पीएफ अकाउंट में रेजिस्टर होना चाहिए जब हमारा पीएफ अकाउंट खुलता है जब हम कोई कंपनी जोइन करते हैं अपना पुराना वाला पीएफ अकाउंट वाँपे कैरी फरवट करते हैं या नया अकाउंट वाँपे हमारा खुलता है तो उस तमें हमारा मोबाइल नमबर वाँपे डालने का उप्शन होता है और यह automatically register हो जाता है, तो अगर आपका mobile number registered है, तो आपको क्या करना है, आपको simply, अगर आपको जबी भी कोई भी time, आपको अपना P.A. balance देखना है, आप simply एक miss call दें, जो number आपको यह screen पर दिख रहा है, 011-22901-406, आप जैसे ही इस number पर miss call देंगे, उसके 2-3 second के बाद आपको एक SMS प्राप्ट होएगा, उस SMS में आपको सारी details मिलेंगी, जिसमें कि आपका P.A. number होएगा, आपका नाम होएगा, आपकी date of birth होएगी, आपका जो P.A. अभी तक का जो total balance होएगा, वो mentioned होएगा, साथ के साथ इसमें आपको ये भी दिखेगा, कि जो last month था, जो आपकी last month की जो salary आई है, उस में से कितना P.A. डिड़क्ट हुआ है, कितना P.A. आपकी salary से कटके, आपके P.A. अले account में कटके गिया है, तो आप simply सबसे असान तरीका, आपके P.A. का balance चेक करने के लिए ये है, आपकी अगर किसी भी परकार का कोई सवाल होता है P.A. के बारे में, तो आप comment section में मिलते पूछ सकते हैं, और मैं आपको उस पर reply करूँगा, तो मिलते हैं अकली बार किसी और विशेक के बारे में, तब तक के लिए धन्यवाद,